नमस्कार दोस्तों, Mukesh sahu classes channel पर आपका स्वागत है। लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाइए, उसके बाद बेल आइकन दबाइए ताकि सभी वीडियो की जानकारी सही समय पर प्राप्त कर सके बिल्कुल फ्री में। देखिए, जब इसका एग्जाम हुआ था सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला का, तो उसके बाद कोचिंग वालों ने इस तरह का माहौल बनाया, इस तरह के आ, मतलब आ, बातें की, कमेंट्स की कि भैया इसमें तो तीस नंबर लाना भी मुश्किल है, तीस नंबर चालीस नंबर लाना भी मुश्किल है। अगर कोई बोलता था कि उसका पचास आ रहा है, साठ आ रहा है, तो कहते थे ये तो जीनियस है, ये कहाँ से आया है, ये झूठ बोल रहा है, ऐसा हो ही नहीं सकता, ये फर्जी है, नकलची है, या इसको पेपर मिला है। तो उन्होंने अपनी खामी छिपाने के लिए बस एक बना दिया माहौल कि ये पेपर बहुत ही हाई लेवल का है, ऐसा इसमें नहीं पूछना था, ऐसा आ गया वैसा आ गया। जबकि सिलेबस जो था वो जो ट्वेल्थ लेवल का ये एग्ज़ाम था, ट्वेल्थ लेवल बेस पे ये एग्ज़ाम हुआ है और ट्वेल्थ तक का ही आया हुआ था और ये साइंस वालों के लिए था, तो पूरा साइंस रिलेटेड प्रश्न थे, इसलिए ये टफ लगा होगा क्योंकि साइंस पे साइंस ही पूछा जाएगा, कुछ इजी जीके वगैरह नहीं पूछा जाएगा जिसको रट के आराम से अपन ट्रिक बना के याद करके उसको लगा के आ जाते हैं। लेकिन साइंस में पूरा साइंस ही था, एक सौ पचास प्रश्न थे, उसमें कुछ पचास नंबर के बस सामान्य से संबंधित थे, बाकी सौ प्रश्न पूरे साइंस के थे। फिर भी आप देख सकते हैं आ, उस समय कोई बोलता था कि साठ सत्तर तो उसकी खिल्ली उड़ाई जाती थी, कहा जाता था कि इसको पेपर मिला है, ये फर्जी है। लेकिन व्यापम के अन्य परीक्षाओं की तरह ही इसमें भी आप देख सकते हैं एक सौ पचास अंक का टोटल पेपर था, उसमें नब्बे पंचानवे हाईएस्ट जाता है। और इस एग्जाम में भी हम कह सकते हैं कि नब्बे हाईएस्ट है, सबसे फर्स्ट में नब्बे के आसपास ही होगा, क्योंकि आप देख सकते हैं कि जिसका सत्तासी दशमलव तीन दो नौ अंक है वो खुद सेवन्थ रैंक में है, ओवरऑल रैंक सेवन्थ है। ये रायपुर डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट का है, मतलब सभी डिस्ट्रिक्ट में भी इसी तरह का रैंक होगा इनका सेवन्थ, क्योंकि एक ही आदमी सभी डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई किया है तो, और जिस अप्लाई जिस डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई नहीं किया होगा तो वहाँ कुछ आगे पीछे रैंक होगा बाकी कैंडिडेट्स का, लेकिन एक कैंडिडेट सभी डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई किया है तो उसका रैंक आसपास ही होगा। देख सकते हैं कि इसमें सातवां रैंक है, इसका मतलब छः लोग इसके ऊपर और हैं, मान के चलिए नब्बे जो है वो हाईएस्ट है, होगा हाईएस्ट है ना। तो देखिए बाकी एग्जाम जो हुए थे उस तरह से इसमें भी नब्बे वाला हाईएस्ट में है, तो यहाँ से ये अच्छा खासा इसमें अंक लाया गया है। जिस तरह से एग्जाम के बाद माहौल बनाया गया था उस तरह का नहीं है। जो पढ़ने वाले कैंडिडेट्स हैं उन्होंने अच्छे खासे अंक इसमें लाए हैं और अच्छा खासा इसमें जो स्टैंडर्ड रहता है CG व्यापम का जो हाईएस्ट जहाँ तक जाता है उतना इसमें गया है, उसमें पंचानवे छियानवे रहता है तो इसमें भी नब्बे तक तो चला गया है हाईएस्ट। तो बिल्कुल भी ये अच्छा खासा एग्ज़ाम हुआ है और इसका कट ऑफ भी उसी तरह से जाएगा। आप देख सकते हैं इसमें इनका देखिए इतने नंबर लाए हैं और वो भी सातवीं सातवें रैंक में है इसके बावजूद, मतलब इसके ऊपर अभी छः लोग और हैं। पूरी पॉसिबिलिटी है कि नब्बे के प्लस या नब्बे वाला फर्स्ट रैंक में होगा।
तो जो कोचिंग वाले माहौल बनाते हैं अपनी खामी छुपाने के लिए, वो गलत था। इसमें पूरी तरह से अच्छे खासे पढ़ने वाले बच्चे थे और सभी ने अच्छा रैंक लाया है। ट्वेल्थ बेस का एग्जाम था, ट्वेल्थ के बाद ही तो पीटी पीएमटी होता है, ट्वेल्थ के बाद ही तो आईआईटी के लिए एग्जाम देते हैं, ट्वेल्थ के बाद ही इंजीनियरिंग के लिए एग्जाम देते हैं और ट्वेल्थ के बाद ही एमबीबीएस के लिए जो मेडिकल टेस्ट होते हैं वो भी देते हैं। तो ट्वेल्थ बेस तक का ये पूरा एग्ज़ाम था और उस तरह का इसमें रिजल्ट देखने को मिला है। अच्छे कैंडिडेट्स इसमें सेलेक्ट होके आएंगे। चलिए ये बताना था आपको। अच्छा खासा इसमें हाईएस्ट गया है, तो अब कट आपका अनुमान भी हम बताएंगे, क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट वाइज इसमें सिलेक्शन होना है, रैंक भी डिस्ट्रिक्ट वाइज बना है और सभी ने डिस्ट्रिक्ट, सभी डिस्ट्रिक्ट नहीं चुना है, तो इसमें अभी और भी कई कन्फ्यूज़न हो सकते हैं कि कौन सेलेक्ट होगा कौन सेलेक्ट नहीं होगा, तो उसके बारे में अलग से वीडियो बनाया जाएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।